Merry Christmas to you all आज हम लोग बहुत हमारे लिए मान और सम्मान की बात है कि दिल्ली के आर्क बिशप और इतने सारे प्रीस्ट्स क्रिस्मस के सेलिब्रेशन के मौके पे हम लोगों के बीच में हैं हर साल हम लोग क्रिस्मस का त्योहार मिलके मनाते हैं और आर्क बिशप भी और सभी प्रीस्ट्स हर साल समय निकाल के हमारे बीच में आते हैं उसके लिए आप सब का बहुत बहुत शुक्रिया आप सब लोग भी समय निकाल के आज हमारे बीच में आए उसके लिए आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे सरकार के पान साल पूरे हुए और आज पान साल पूरे होने पे सबसे ज़ादा संतुष्टी इस बात की है कि ये पान साल हम लोगों ने जीसिस क्राइस्ट के बताएवे रस्ते पे सरकार चलाने की कोशिश की पूरी जिन्दगी जीसिस क्राइस्ट ने गरीबों की सेवा की उनके जिन्दगी से में इतने उधारन हैं इतने इंसिडेंट्स सुनने को मिलते हैं पढ़ने को मिलते हैं बाइबल में कि किस तरह से कोई बिमार था उनकी बिमारी दूर की तरह तरह के इंसिडेंट्स है हम लोगों ने भी दिल्ली के अंदर गरीबों का इलाज कराने के लिए जगे जगे महल्ला क्लिनिक खोले गरीबों का इलाज कराने के लिए सरकारी अस्पतालों के विवस्था को दुरुस्त किया बहुत सारे नए सरकारी अस्पताल खोले सब के लिए इलाज मुफ्त किया गरीबों के लिए स्कूलों की अच्छी विवस्था की शिक्षा की अच्छी विवस्था की हम पूरी यही कर रहे हैं कि जो जीसिस क्राइस ने अपने जीवन में संदेश दिया था हम लोग तो बहुत छोटे लोग हैं मामूली लोग हैं अगर उनके बताएवे रस्ते पे एक परसेंट भी अमल कर पाएं तो हम अपने आपको सौभागेशाली समझेंगे लेकिन मुझे लगता है सबसे बड़ा संदेश उनके जीवन का था कि आपके साथ कोई कितना भी बड़ा अन्याय करे आपका कोई कितना भी बड़ा दुश्मन हो उसे माफ कर देना है जीसस क्राइस्ट को जब अन्तिमक्षन थे उनके और उनको तरह तरह की यातनाएं दी जा रही थी उनको तरह तरह से प्रताडित किया जा रहा था तब भी वो अंतिम ख्षनबे भी उन सब लोगों को माफ कर देते हैं जिन लोगों ने उनको इतनी बड़ी बड़ी यातनाई दी थी मैं अपने मन में सोच रहा था क्रिस्मस वाले दिन जब मैं चर्च में गया था तो मैं मन में सोच रहा था हमारे साथ कोई जरा सा कुछ गलत कर दे हमारे मन में तुरंत आता है इसको तो मैं मजा चखाऊंगा आता है कि नहीं आता है और अगर हमारी थोड़ी भी पावर हो उसके उपर तो फिर हम उसको मजा चखाने में तो एक इनसानी प्रवर्ती है कि हम सामने वाले को अगर कोई हमारे साथ जरा सा कुछ बुरा करता है हम उसको बदला लेने की कोशिश करते हैं यह साही नहीं है इससे समाज आगे नहीं बढ़ती इससे इनसानियत आगे नहीं बढ़ती यही मैसेज सबसे बड़ा मैसेज मुझे लगता है जीसिस क्राइस्ट का यह है जो उन्होंने अपने मरते वक्त दिया था कि आप से कोई कितना भी बड़ा आपको यातना दे आपका कोई कितना भी बड़ा दुश्मन हो हमें उसको माफ करना है और माफी सबसे बड़ी मुझे लगता है कि इनसान की कॉलिटी है तो मैं फिर से बहुत-बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूँ कि आप सब लोग इतनी ठंड में समय निकाल के आए दिल्ली विधानसवा के इस प्रांगन में जब से हमारी सरकार आई है स्पीकर साब के एफ़र्ट से एक बड़ा खुबसूरा ट्रेडिशन चालू हुआ है कि यहाँ पे हर धरम के त्योहार अब मनाये जाते है यहाँ पे एद मनायी जाती है यहाँ पे रोजे रखे जाते है यहाँ पे दिवाली मनायी जाती है यहां पे गुरु पर मनाया जाता है तो यह एक तरह से दिल्ली विदान सभा का यह प्राँगण अ एक तरह से अपने लिए मिनी इंडिया है और जो हमारे ब्हारत की आत्मा और जो स्पिरिट है वो यही है कि हमारा देश किसम किसम के धर्मों का देश है किसम किसम की जातियों का देश है किसम किसम की भाषाओं का देश है किसम किसम की संस्कृतियों का देश है और इस किसम की विविदता आपको पूरी दुनिया में किसी देश में नहीं मिलती जितनी आपको भारत के अंदर मिलती है यही हमारे देश की quality है और इसी quality को अपने को बरकरार रखना है और कोई भी अगर इसको अगर छीनने की कोशिश करता है हमें उसे रोकने की पूरी कोशिश करनी है कि हम अपनी विविदता को कभी न खोएं हमारे देश में जो किसम किसम की विविदता है यह हमारे देश की सब से बड़ी कॉलिटी है मुझे बहुत खुशी है कि आज हम ये त्योहार सब लोग मिलके मना रहे हैं फिर से आप सब लोगों के लिए क्रिस्मस का त्योहार बहुत-बहुत शुब हो आने वाला नया साल आपके आपके परिवार के लिए धेर सारी खुशियां लेके लिए आए ऐसी मैं प्रभू से काम ना करता हूं इच्छा करता हूं बहुत-बहुत शुक्रिया